नमस्कार तो आज हम ली पियर के बारे में जानेंगे देखिए आप मैंसे काफी लोगों को पता है कि ली पियर क्या होता है और ली पियर जो है वो चार वर्सों के बाद क्यों आता है ये आप मैंसे कुछ लोगों को पता होगा कुछ लोगों को पता नहीं चलिए इस concept को समझने की कोशिस करते हैं सबसे पहले जानेंगे कि ली पीर होता क्या है उसके बाद जानेंगे कि ली पीर चार वर्सों के बाद क्यों आता है देखें ली पीर होता क्या है ली पीर जो है होता है जो year जो है चार से completely divide हो जाता है उस year को कहते हैं ली पीर अब दे 60 डेज आएंगे 365 डेज नहीं आएंगे इससे पहले लीपियर था 2016 में इसके बाद लीपियर आएगा 2024 में प्रंतु ऐसा होता क्यों है कि यह एक दिन एक्स्ट्रा आता है इस कॉंसेप्ट को अब समझते हैं इसके साथ ही हम एक आता है रासे सैप्सट्रा जानेंगे कि क्या 20 जो है जब 200 वर्स आएगा तो यह क्या लिपियर होगा यह नहीं होगा दिखेगे अर्थ जो है अपने औरवीट में घुमनेके साह साह सूर्य के चारों तरफ भी चक्र लगा और पर और अपने औरवीट में गुबनेके लिए य अब हमारे पास जो है, वो 0.256 डेस बच जाते हैं एक साल में, इसी तरह अगर 4 सालों तक ये प्रोसिजर चलेगा, तो 4 सालों के बाद एक दिन हमारा complete हो जाएगा, और उसी एक दिन को जो है, हम कहां पर count करते हैं, उसी एक दिन को हम February में आट कर देते हैं, और February जो है, वो 28 इसके बजाए 29 दिनों का हो जाता है, देखिए यहां से आप ये समझ गए होंगे, कि क्यों जो है, ये एक दिन बनता है, कैसे ये एक दिन बनता है, और इसको February में फिर count कर दे जाता है, और उस year को कहते हैं, leap year, अब देखो, अगर मैं आपसे question पुछता हूँ, कि 21 जो है, वो leap year है या नहीं, आप 21 को कह करोगे, 21 को आप 4 से divide कर दोगे, और आप कहोगे कि हाँ, 21 जो है, वो leap year है, प्रन्तु 21 जो है, वो leap year नहीं है, अब ये क्यों leap year नहीं है, देखिए, generally जो है, वो माना जाता है, कि जिस year के end में double zero होती है, वो leap year count नहीं होता है, याद रखिए कि जिस year के end में double zero होती है, वो leap year count नहीं होता है, चाहे फिर वो 4 से ही क्यों divide होता हो, प्रन्तु इसके बाद एक और exception आजाती है, आप वहोगे कि 2000 जो है, वो तो leap year था, 2000 के end में भी 20 आई थी, 2000 leap year कैसे हो सकता है, इस हिसाब से 2000 leap year नहीं होना चाहिए, तो यहाँ पर एक exception बताई गही है, exception यह बताई गही है, जो year जो है, वो 400 से डिवाइड हो जाता है, उस year को leap year कहते हैं, तो 2000 जो है, वो 400 से completely डिवाइड हो जाता है, इसी लिए 2000 जो है, वो leap year है, और 2100 जो है, वो leap year नहीं है, दिखे यह थोड़ा सा पेजीदा concept है, 2100 और 2000 का, प्रन्तु, exam point of view से भी यह आपके लिए important है, और आपकी journal awareness के लिए भी यह important है, अगर अब आप से कोई पूछेगा, 2100 leap year है या नहीं है, तो आप कहोगे कि हाँ, 2100 leap year नहीं है, और 2000 leap year है, क्योंकि 400 से यह डिवाइड completely हो जाता है, और 2100-400 से भी completely डिवाइड नहीं होता है, तो यह basic concept आप समझे ली पीर के बारे में, I hope कि यह concept आपको समझाया होगा, so that's all, thank you for watching the video.